रास बिहारी बोस आज उनकी पुन्यतिती भी है और रास बिहारी बोस का चरित्र कितना धवल, कितना उजवल, कितने इंटेलिजेंट, कितने प्राक्रमी, बहादुर वो रहे हैं आज हम उसकी बात करेंगे रास भीहरी बोस जी हम पतंजली योग पीठ के लिए हम सब के लिए इसलिए भी खास हैं कि रास भीहरी बोस वो हैं जिन का संबंध हमारे कृपालुदेव जी महराज से हुआ हमारे गुरु गुरुदेव क्रपालु देव जी महराज रास बिहरी बोस के अनन्य सही होगी थे रास बिहरी बोस वो हैं जिनोंने मेडिकल और इंजीनिरिंग की पढ़ाई करके भी सुख सुविधाओं को ठोकर मार कर अपना पूरा जीवन मा भारती के लिए समर्पित कर दिया रास बिहरी बोस वो हैं जो अंग्रेजों के उपर आक्रमन करके अंग्रेजों का जो लॉर्ड होर्डिंग है वायस राय उस समय जो होता था आज के प्रधानमंत्री और राश्टरपती दोनों की ताकत को मिला दिया जाए तो उस समय जो अंग्रेजों की रानी का प्रतिनिधी होता था लॉर्ड होर्डिंग जो वायस राय था दिल्ली में दिल्ली के भरे दरबार में आज चांदनी चोक में जो पी एन बी का बैंक ह उसके पास हाथी के उपर जो उसकी सवारी निकल रही थी उसके उपर बम फोड़ने का काम रास बिहारी बोस जी ने किया था रास बिहारी बोस वो थे जिन्होंने 1857 की करांती के बाद बंगाल के करांतिकारियों को संगिठित करके बम बनाने की टेक्नोलोजी भारत में ले करते रहे जियो कभी रुके नहीं कभी जुके नहीं कभी डरे नहीं निरंटर लगे रहे पुरा जीवन मा भारती के लिए समर्पित कर दिया जिनकी दृष्टी में एक वीजन था कि भारत कैसे सोतंतर हो सकता है, जापान में रहकर जिन्नों ने पूरी उम्र लगा दि, नेता जी सुभास्षंदर बोस ने जो आजाद हिंद फोज बनाई, उसके निर्मान में जिनका एहम योगदान रहा, यदि रास भिहारी बोस नहीं होते, तो नेता जी सुभास्षंदर बोस को शिक्षा करते करते कलकता में पढ़ते पढ़ते वह चारू चांद एक वहाँ पर क्रांती कारी शिक्षक थे उनके संपर्क में आए उनके संपर्क में आकर क्रांती की उनको लो लगी पिता जी उनको पढ़ाना चाहते थे मेडिकल इंजिनिरिंग की बड़ी पढ़ाई उन्होंने उस समय जर्मनी में की फ्रांस और जर्मनी में पढ़ाई की यूरोप में उस समय जाकर पढ़ना और पढ़ने के बाद ये सुनिश्चित था कि वो चाहते तो बहुत आराम से बहुत अच्छा जीवन गुजार सकते थे उस समय इंजिनिरिंग के नाम पर कोलेज के नाम पर सिर्फ यूरोप में कोलेज होते थे तो उस समय वहाँ फ्रांस और जर्मनी में जो पढ़ कर आया और पढ़ कर आने के बाद उनके मन में एक उतकंठा थी कि मुझे देश के लिए कुछ करना है तो इसके लिए उन्होंने कोई बड़ी नोकरी नहीं की किसी सुईधाओं से पूर्ण जीवन नहीं जिया उन्होंने देहरादून के FRI में Forest अनुसंधान के अंदर में वहाँ पर उन्होंने नोकरी की और वहाँ का जो chemical रसायन विभाग था वहाँ पर उन्होंने नोकरी की उस बम के लिए वो chemical प्राप्त कर सके करांतिकारी जीवन की शुरूत जब वो छात्र थे तो हो गई थी अरविंदो घोस बंगाल में सक्रिय थे यतिन मुखर जी सक्रिय थे युगांतर नाम का करांतिकारी संगठन बना हुआ था उस युगांतर को उन्होंने ज्वाइन कर लिया अर्विंदो घोस के जो राजनेतिक शिष्ष थे जतिंदरनाथ बनर जी जिनको निरालंब स्वामी के नाम से कहा जाता था उनके संपर्क में आये और जब वो बंगाल के करांतिकारियों के संपर्क में आये तो उनको जिम्मेदारी दी गई कि पंजाब के करांतिकारियों को भी संगठित करो पंजाब में जो अधिकतर करांतिकारी थे वो आरे समाज से जुड़े वे थे शहीद भगत सिंग का पूरा परिवार आजे समाजी था उनके चाचा उनके पिता जी उनके दूसरे चाचा सब करांतिकारी थे तो उनको संगठित किया रास बिहारी बोस पश्चिमी बंगाल के अलग-अलग स्थान पर होगली में भी रहे और वहाँ पर रहकर वो लगातार क परांतिकी गतिविधियों को संचालित करते रहे, लोगों को जोडते रहे, देहरादून के FRI में जब उन्होंने नोकरी जोईन की तो उनका एक उद्देश्य था कि मुझे यहाँ पर बंब बनाने के लिए जो आउसिक रसायन चाहिए, क्योंकि उस समय रसायन भारत में ऐ उनका इसे उपलब्द नहीं थे, तो उस समय जो रसायन चाहिए, उन रसायनों के लिए उनको किसी लैब में नोकरी करनी जिरूरी थी, और किसी सरकारी लैब में नोकरी करते वे ही वो रसायन प्राप्त कर सकते थे, कैमिकल प्राप्त कर सकते थे, जिससे वो बंब बना सके 1912 में 23 दिसंबर को अंग्रेजों का जो Lord hoarding है जो वाइस राय है उसने दिल्ली में दर्बार लगाया कलकत्ता में पहले अंग्रेजों की राजदानी थी अब उन्होंने मन बनाया कि हम दिल्ली में shift कर लेते हैं क्लकत्ता में लगातार क्रांतिकारी बम विसफोर्ट कर रही था थोड़ी दिन पहले हमने खुदीराम बोस की बात की थी 1908 में खुदीराम बोस और फरफुल चाकी ने वहां का जो एक जज था किंग्स फोर्ड अंग्रेज जो क्रांतिकारियों को सजा देता था उसकी हत्या करने के लिए मुझफरपूर में बम फेका था बगगी के उपर बम फेका पारसल से बम भेक दिया तो उन्होंने देख लिया कि ये बंगाल में रहना खत्रे से खाली नहीं है तो उन्होंने निर्णे लिया कि अब हम अपनी राजधानी दिल्ली में बनाएंगे और दिल्ली में दिल्ली दर्बार सजा था उस दिल्ली के दर्बार में 3565 जो रियासते होती थी सारी रियासतों के राजाओं को बुलाया गया सारे स्री महनतों को जो रियासतदार थे जो अमीर लोग थे सब को बुलाया गया दिल्ली में बहुत बड़ा दर्बार सजाया गया पूरी दिल्ली में रोनक रही और दिल्ली के दर्बार की सहयता से अंग्रेज ये दिखाने चाते थे कि देखो अंग्रेज कितने ताकतवर है रास बिहारी वो उसने चिंतन कर लिया कि ये तो हम हिंदुस्तान में नहीं होने देंगे अंग्रेजों के इसी दर्बार में हमें वायस राय के उपर हमला करना है, उसको मारना है, 1857 की क्रांती के बाद, जो युवाओं के अंदर, जो रक्त सोया हुआ है, उस सोय हुए, शोनित को दोबारा से जगाना है, शोरे का संचार करना है, रगों को दोबारा से, शोरे के लहू से भरना है, इस संकल्प के साथ, रास दूस निकलेगा, वो बग्गी में निकलेगा, लेकिन बाद में जब उन्होंने देखा, जब वो हमला करने के लिए 23 दिसंबर को गए, तो उन्होंने देखा कि वाइसराय तो हाथी के उपर बैठ कराया हुआ, हाथी के उपर हाथी सजा हुआ है, हीरे जवारात लगे हुए ह वायसराय अपनी परिवार के साथ हाथी के उपर बैठा हुआ है, वायसराय के पीछे उसका अंगरक्षक मैक्सवल है, वायसराय के साथ में छत्र पकड़ने के लिए उन्होंने एक विक्ति को पकड़ाया हुआ है, छत्र वो पकड़ा हुआ है, आगे महावत हाथी के उपर ब और इसी ज़्यादा थी, उनको बम दिया, कि तुम बम फेको, वहां तक बम पहुचाओ, कि वाइसराय के उपर सीधे होदे के उपर जाकर बम गिरे, तो उन्होंने बम फेका, अब दुर्योग देखिए, और अंग्रेजियों का सईयोग देखिए, कि उस बम से, वाइसराय त उपर बम फेक सकता है, तो उन्होंने उस समय दिल्ली दर्बार में भगदर मची और भगदर का लाब उठा कर, सारे करांतिकारी, अमरेंदर चटर जी वहां पर थे, वशंत कुमार विश्वास वहां पर थे, वो सब अलग-अलग हो गए, और रातो रात, रास बिहारी बोस रात की गाड़ी से पकड़ कर, अपने देरादून के वन विवाग में पहुँच गए, और उन्होंने ऐसा दिखाया कि जैसे कुछ हुआ ही नी, उनको कुछ पता ही नी, तो ये दिल्ली में, जो बम कांड हुआ, पूरी दुनिया में अंग्रेजों के खूब किरकरी हुई खूब थूतू हुई, उन्होंने दिल्ली दर्बार आयुजित किया था, लाखों रुपे खर्च करके, कि अब दिल्ली दर्बार के माध्यम से हम भारत का ब्रेनवाश करेंगे, मनोवैग्यनिक तोर पर ये दिखाएंगे, कि भारत को अंग्रेजों से कोई आजाद नहीं क रखेंगे, फरवरी मार्च में भाई बाल मुकुन जी, अवद बिहारी जी और वसंत कुमार विश्वास जी को पकड़ लिया, आठ मई 1915 को उनको फांसी के उपर लटका दिया, वसंत कुमार विश्वास जी को 9 मई को फांसी के उपर लटका दिया, और वो लगातार सर्च में लगे वे थे कि और कौन इसका mastermind है और कौन विक्ति है अब 1913 में बंगाल में बाढ़ आई तो जतिन मुखर जी जी वहाँ पर सेवा का काम कर रहे थे रास विहारी बोस जी फिर संगपर्क में आए फिर उन्होंने उत्सा से करांति का काम करना शुरू किया कि 1912 में तो य जी ने योजना बनाई कि अंग्रेजों की अधिकतर सिपाही विश्य युद में भाग लेने के लिए देश के बाहर होंगे अंग्रेजों की नफरी कम रहेगी संख्या कम रहेगी हम यहाँ पर सारे केंटीनमेंट में जितने भारतिय सिपाही हैं जैसा 1877 में किया वैसे हम विद्रो करवाएंगे उन्होंने लोगों से संपर्क करना शुरू किया अमेरिका में उस समय विश्णू पिंगले जी रहते थे उनको बुला लिया गया उनकी डूटी लगाई गई उन्होंने पंजाब में गए करता सहीद भगत सिंग के जो गुरू थे करतार सिंग सराब अभाई परमाना दिन सब ने मीटिंग की और सब ने योजना बनाई कि अंग्रेजों के जितने केंटूनमेंट हैं उन सब के अंदर हम जाएंगे और उन केंटूनमेंट के अंदर जाकर हम सब के अंदर विद्रोह करेंगे और सिपाईयों को तयार करेंगे कि एक डेट हम त करेंगे और सब जगें हम अंग्रेजों को मार कर भारत से भगा देंगे तो 1857 की गदर की योजना के जैसी ही 1857 के क्रांती की योजना की जैसी ही उन्होंने योजना बनाई क्रांती की जिसको गदर का नाम दिया गया गदर पार्टी का गदर शडियंतर का नाम अंग्रेजों ने दिया तो उसमें करांतिकारियों को संगठित करके यह जो योजना बनाई उसमें सचिंदरनाथ सान्याल जी लगे वे थे पंजाब के करांतिकारियों को जोड़ दिया सारे करांतिकारियों को जोड़ दिया और यह तै किया कि इस बार तो शशस्त्र करांति करेंगे और सफ अंगरेजों ने यहां सारे क्रांतिकारियों की धरपकड शुरू कर दी और इस जो गदर की योजना थी जो क्रांतिकी योजना थी ये पूरी तरह से सफल नहीं हो पाई क्रांतिकारियों को गिरफतार कर दिया गया उनको जेल में डाल दिया गया और जब अंगरेजों ने दे देंगे तो उन्होंने अब जो शशस्त्र करांती की योजना बनी तो इसमें रास प्यारी बोस जी का नाम प्रमुक्ता से पुलिस के सामने आ गया रास प्यारी बोस के पीछे पुलिस पड़ी पड़ी हुई थी तो रास प्यारी बोस हरिद्वार में आये हरिद्वार में उस वन्दे मात्रम के नाम से जो समाचार पाटर छपता था उस समाचार पात्र को अंग्रेज बार-बार वहां से छापना बंद कर देते थे बार-बार छापा मारते थे कृन्ती कालियों को पकड़ लेते थे तो वो समाचार पत्र भी हमने अपने आश्रम से अपने पतंजली का जो पहले का आश्रम है कंखल में दिव्वे योग मंदिर जो आज का नाम है पहले जिसका नाम करपालु देव आश्रम था हमारे दादा गुरू युगांतर और वंदे मात्रम को यहां से वित्रित करने का क प्रांती का प्रचार प्रसार करने में काम करते थे और जब रास विहारी बोस के उपर अंग्रेजों की पूरी पूरी पुलिस पड़ी हुई थी भारत में अंग्रेजों का रास विहारी बोस का रहना मुश्किल था तो वो बंगाल को छोड़कर उत्तराखंड में यहां उस स सिपाही मानते थे तो ऐसे हमारे दादा गुरु थे उस समय रास बिहारी बोस पर अंग्रेजों ने ये बताते हैं कि एक लाख रुपे का इनाम रखा हुआ था कि ये जो रास बिहारी बोस है ये बड़ा अजीब आदमी है इसके अंदर इतनी संगठन की योग गता है कि ये बाहर रहा तो फिर क्रांती करवा देगा रास बिहारी बोस को पता था कि मैं यदि अंग्रेजों ने पकड़ दिया तो मुझे फौसी के फंदे पर चड़ा देंगे या काले पानी में सड़ा देंगे वो ये चाहते थे कि मैं जीकर इस क्रांती की लड़ाई को आगे लेगी उसके बिना अंग्रेजों को भारत से बाहर भगाना मुश्किल है तो हमारे दादा गुरू देव करपालु देवजी माराज के सयोग से और क्रांतिकारियों के सयोग से राष्ट्र बक्तों के सयोग से वो जापान पहुंचे जापान में रहकर उन्होंने जापानी भाशा सीखी, जापान के शहर संघाई में पहुँचकर, उन्होंने रविंदरनाथ टैगोर जी के रस्तिदार अपने आपको बताया, और रविंदरनाथ टैगोर के रिलेटिव वहाँ पर रहते थे, उन रिलेटिव के बीच में, वो टैगोर उन्होंने रास बिहारी टैगोर के नाम से अपना नाम रख लिया और रास बिहारी टैगोर के नाम से पी एन टैगोर के नाम से वो पासपोर्ट लिया और पासपोर्ट लेकर वो जापान पहुंचे जापान में वो रविंदरना टैगोर जी गुरुदे रविंदरना टैगोर जो रिलेटिव रहते थे उनके पास उन्होंने रहना शुरू किया, वहाँ पर रहकर उन्होंने रामायन का जापानी में अनुवाद किया, जापानी भाशा सीखी, वहाँ पर रहकर उन्होंने सोले पुस्तके लिखी, वहाँ पर रहकर उन्होंने न्यू एशिया के नाम से ए पहुंच आया जाएगा ऐसे रास बिहारी बोस्त थे जब वो जापान में पहुंच गई तो अंग्रेजों की पूरी पुलिस उनके पीछे पड़ी हुई अंग्रेजों की पुलिस लगातार जापान के में जो उस समय जापान के जो राष्टा ध्यक्ष होते थे उनसे बात कर होती थी जापान अंग्रेजों के जो बिटिश जाशूश हैं वो लगातार उनके पीछे पड़े रहते थे उनको सूंखते रहते थे कहीं वो जाकर रहते थे तो अंग्रेजों की अंग्रेजों के यासूस वहां पर गिरफ्तार करने के लिए पहुंच जाते थे तो जापा वहां के राश्ट्रवादी थे, उन्होंने उनको अपने घर में रखा, अब उन्होंने जब अपने घर में रखा, तो वहां के पाउरफुल नेता थे, जापानी पुलिस और अंग्रेजों की हिम्मत नहीं हुई कि उसके उपर हाथ ला लें, उसके बाद जब उन्होंने उनकी शादी करवाई, रासबिहारी बोस ने कोको सोमा के साथ शादी की, शादी करने के बाद वो उनके साथ रहने लग गये, उनको जापान की नागरिक्ता मिल गई, रासबिहारी बोस जो वहां पर रहते थे, तो लगातार पुलिस पीछे पड़ी रहती थी, एक बार उनको बात किया, और बात करते करते, उन्होंने योजना बनाई, अपने घर के पिछवाडे से एक कार, उन्होंने बिजवाड़ा, तेजी से दोड़ाई, तेजी से जब कार निकल कर गई गली से, तो पुलिस वालोंने सोचा, कि इसके अंदर रासबिहारी बोस निकले हैं, वो सामने के दरवाजे से हटे, उन्होंने उस कार का पीछा किया, रास ब्यारी बोस घर में ही थे और घर से उन्होंने सुरक्षित निकाला. शादी होने के बाद फिर उनको जापान की नागरिक्ता मिल गई और उनको उन्होंने खुल कर जापानी नेताओं के बीच में भारत की एक छवी बनाई और भारत की आजादी की लड़ाई के लिए जापानी नेताओं का सायोग लिया उस समय जापानी और अंग्रेजों का युद शुरू हो गया अंग्रेजों ने जापानीयों का एक जहाज डुबो दिया था जापानी और अंग्रेजों की मित्रता भंग हो गई और विश्यूयुद का जो वातावुन बना उस विश्यूयुद में दोनों देश आमनें सामने खड़े हो गे उस समय रास भिहारी बोस जो अंग्रेज उनके पीछे पड़े रहते थे उसमें अंग्रेजों और जापानियों की जो लड़ाई हुई उसमें जापानियों ने बहुत से अंग्रेजों के सैनिकों को बंदी बना रखा था। हम इंडियन इंडिपेंडेंस लीग के अंतरगत उनकी एक आर्मी बनाएंगे और उस आर्मी में इनको लेंगे ये आर्मी अंग्रेजों से युद्ध करने का काम करेगी। हम अंडर बने और जापान में ये काम शुरू हो गया लेकिन वो सेना कोई बहुत बड़ा लगी हुई थी उस समय कोई बहुत बड़ा काम नहीं हो सकता था। रास बिहारी बोस जी की आयू बड़ी हो गई थी उसी समय एक वाताउन बना और उस वाताउन में नेता जी सुवाश्चंदर बोस भारत को छोड़ कर जर्मनी के रास्ते अफगानिस्तान के रास्ते जर्मनी पहुंच चुके थे। 1942 में रास बिहारी बोस ने एक सेमिनार किया इंडियन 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 इंडिपेंडेंस लीग का बैंक काउंट में और उसमें पूरे अलग-अलग देशों में जो भारतिय रहते थे क्रांतिकारी रहते थे उनको बुलाया नेता जी सुवाश्चंदर बोस को उस सेमिनार का उस इंडियन इंडियन इंडिक्नण्ट लीग के उस Конफरेंस का देख्ष्ट रखा और उस समय उनकी बातचीत की नेता जी सुवाश्चंदर बोस के बारे में जब बातचीत की तो रास बिहारी बोस ने जापाण का उस समय जो प्रमुक होता था उससे बात की कि नेता जी सुभास चंदर बोस जर्मनी में है आप अपने जर्मनी के अधिकारियों को कहिए कि नेता जी को यहाँ पर भेज दें वो इस आजाद हिंद फोज की कमान समालेंगे उनके अंदर नित्रत्तों की छमताएं हैं और रास बिहारी बोस नेता जी सुभास चंदर बोस की नेत्रत्तों की छमताओं को जानते थे 1938 में जब नेता जी प्रधान कांग्रेस की अध्यक्स चुने गई तो रास बिहारी बोस ने एक पत्र लिखा था मैं वो पत्र आपके सामने पढ़ कर सुनाना चाहता हूँ वो पत्र क्या था उस पत्र के साथ आपको उस समय की कांग्रेस की स्थीति का भी पता लग जाएगा और रास बिहारी बोस का वीजन क्या था नेता जी का वीजन क्या था उसका पता लग जाएगा उन्होंने पत्र लिखा, मेरे प्रिया सुभाश बाबू, भारत के समाचार पत्र पाकर मुझे यह सुखत है, समाचार मिला है, उस समय रास वियारी जौपान में थे, कि आगामी कांग्रेस के लिए आपको अध्यक्ष चुना गया है, मैं आपको हार्दिक शुब कामनाई दे अंग्रेजों के भारत पर कबजा करने में कुछ हद तक बंगाली भी जिम्मेदार है, उन्होंने का क्योंकि पहला प्लासी का युद बंगाल में हुआ था, उन्होंने का कि मेरे विचार से बंगालीों का मूल करतव है कि भारत की आजादी दिलाने में वो औरों से अधिक पलिदान करें, देश को शही दिशा में ले जाने के लिए आज कांग्रेस को क्रांतिकारी मानसिक्ता से काम लेना होगा, इस समय यह एक विकाश सील संस्था है, इसे विशुद क्रांतिकारी संस्था बनाना होगा, जब पूरा शरीर दुशित हो, तो अंगों के उपर बाह आरदवाई लगाने से काम नहीं चलेगा, आगे वो कहते हैं कि यह जो गांदी जी की अहिंसा की अंधि वंदना है, इसका विरोध होना चाहिए, यह विचार के अंदर परिवर्तन होना चाहिए, हमें हिंसा और अहिंसा हर संभव तरीके से अपना लक्ष प्राप्त करना च साथ जीना चाहता है, तो उसको अहिंसावादी नहीं होना चाहिए, शक्ति की पूजा सब करते हैं, हमारी कठिना यह है, कि हमारे कानों में बहुत लंबे समय तक अहिंसा की बातें भर दी गई है, और यह विचार पूरी तरह से निकाल देना चाहिए, और आगे वो लिखत अपने देश के लिए हजारों की संख्या में मरने के लिए तयार हैं, यही जागरती हमें आनी चाहिए, हमें यह जान लेना चाहिए, कि मृत्यू को गले कैसे लगाया जाता है, और जिस दिन हमने यह सीख लिया, कि मृत्यू को गले कैसे लगाया जाता है, भारत की सोतंतरत कि समस्या अपने आप हल हो जाएगी ऐसा रास बिहारी बोस ने 25 जनवरी 1938 में टोकियो से नेताजी सुभास चंदर बोस जब कॉंग्रेस के अध्यक्ष बने तो उन्होंने पत्तर लिखा तो ऐसे रास बिहारी बोस थे 22 जून 1942 में लीग का सम्मेलन आयोजित हुआ उसमें तै जाता हुँ तो उस समय वहां का जो प्रमुख था उससे पूछा कि आप सीनियर करांतिकारी है रास बिहारी बोस नेता जी सुभास चंदर बोस से जर्मनी के अधिकारियों ने हिटलर से बात की हिटलर के अधिकारियों से बात की उन्होंने नेता जी को बुलाया उन्होंने कहा कि आपको हम जापान में भेजना चाहते हैं कि आप जापान में जाना चाहते हैं और उन्होंने वहाँ यह नहीं कहा कि आपको सेना का नित्रतों करना है, उन्होंने कहा कि वहाँ पर सेना बनी हुई है, रास बियारी बोस जी है, क्या आप रास बियारी बोस के नित्रतों में काम कर लेंगे, तो अब नेता जी का जवाब सुनने लायक है, इदर रास बियारी उसके नेत्रत्तों में उसके नीचे काम करने के लिए तयार हूँ, मुझे कोई पद या मान सम्मान की भूख नहीं है, दोनों नेता एक दूसरे के अंतरगत काम करने के लिए तयार है, नेता जी सुवाश्चंदर बोस लगबग 90 दिन की पंडुब्बी की यात्रा करके, मेड जी सुवाश्चंदर बोस के अंदर नेत्रत्तो के ऐसी छंताएं थी, कि उन्हों ने पूरे बर्मा, पूरे एशिया में जो भारतिया रहते थे, उनके हर्दे के अंदर हर्दे हर्दे परिवर्तन कर दिया, कहीν जब कारिकम होता था, तो नेता जी सुवाश्चंदर बोस जो गेंदे की एक-एक माला पहनते थे, उस माला की निलामी करते थे, तो जब वो निलामी करते थे, तो वो माला एक-एक लाख रुपे की बिक्ती थी, उस समय कितनी कीमत रही होगी, एक-एक रुपे की, वहाँ पर एशिया में रहने वाले एक हमारे गुजरात के भाई थे, उस भाई ने अपनी एक करोड रुपे की संपत्ती आजाद हिंद फोज को दान कर दी ऐसा नेता जी का प्रभाव था लोगों ने आजाद हिंद फोज जुआइन कर ली नेता जी ने कहा कि ज़्यादा संख्या में मेरे पास देने के लिए अथियार नहीं है तो उन लोगों ने कहा कि हम लाठियों से लड़ाई करेंगे हम हाथों से लड़ाई करेंगे हम आमने सामने की लड़ाई करेंगे लेकिन हमें भरती कर लो महिलाएं आई उन्होंने अपने रक्त से अपने हस्ताक्षर करके नेता जी को ग्यापन दिया कि हमें भी लड़ाई के अंदर शामिल करो बच्चे आए उन्होंने कहा कि इस आजादी की लड़ाई में हम भी अपना योगदान देना चाहते हैं हम लड़ाई नहीं कर सकते तो सूचनाई पहुंचा सकते हैं हम सैनिकों की पीछे मदद कर सकते हैं तो आजाद हिंद फोज में नेता जी ने बाल सेना के नाम से अलग से एक यूनिट बनाई इतना उत्सा वहाँ पर नेता जी सुभाष चंदर बोस ने भर दिया तो रास बिहारी बोस ने पूरी कमान नेता जी सुभाष चंदर बोस को समभलवाई सुभाष चंदर बोस मनिपूर कोहिमा के रास्ते नागा लेंड के रास्ते इंफाल के रास्ते आज का जो अंडमान निकोबार दीप है वो आजाद हिंद फोज ने जीत लिया था वहाँ पर अपनी सरकार स्थापित कर दी थी शहीद और स्वराज दीप उसका नाम रखा था इंफाल में जब मोईरंग में एक जगे है मनिपूर के इंफाल में वहाँ तक आजाद हिंद फोज पहुंच चुकी थी नेताजी खुद वहाँ पहुंचे थे और वहाँ पर उन्होंने आजाद भारत का भारत की भूमी पर पहुंच कर जंडा ले रहाया था वह स्थान आज भी एक तीर्थ के रूप में है आपका कभी मनिपूर जाने का उसर मिला तो बर्मा के बॉर्डर के उपर आप वहाँ पर जरूर जाएए उस स्थान की भी आज की वर्तमान राष्टवादी सरकार ने अपने अंडर में लिया है और वो स्थान जिसका प्राइवेट था उस स्थान को टेक ओवर करके अब वहाँ पर बड़े समार्क का निर्मान हो रहा है अंडमान निकोबार जिसमें सैलूलर जेल रही गांधी परिवार का कोई विकति वहाँ पर घूमने के लिए भी नहीं गया जेल में जाने के तो दूर की बात है वहाँ पर गांधी जी का बड़ा सा राजीव गांधी का बड़ा स स्टेचू लगा हुआ है ऐसे लगा हुआ है समुद्र के बीच में जैसे अमेरिका का Statue of Liberty है ऐसे ही राजी उगांदी का Statue है जिसमें वो माला को घुमा रहे हैं और घुमती हुई माला को घुमा रहे हैं कि जैसे सामने करांतिकारियों के और काले पानी में जितने लोग रहे थे उनके नेता राजी उ भूमी के रूप में वहां से साशन चलाया था, वहां अपना प्रशासक नुक्त किया था, हमारी आजाद सरकार, 1944 में वहां पर स्थापित हो चुकी थी, इस गोरो को हमें पढ़ाया नहीं जाता, इस गोरो को हमें बताया नहीं जाता, तो आजाद हिंद फोज ने लड़ाई कौनसी थी जहांपर सबसे बैंकर मोर्चा था तो उन्होंने ये पाया कि जो मनीपुर और कोहिमा के जंगलों में आजाद हिंद फोज और अंग्रेजों के बीच में युद्ध हुआ था वो दूसरे विश्व युद्ध का सबसे खतरनाक मोर्चा था ये अंग्रेज के शहीदों का कोई समारक नहीं अंडमान निकोबार में मैं जब वहां पर एक रोस आइलेंड है वहां पर जब मैं गया तो मैंने देखा कि एक कब्रिस्तान है उसको बड़ा जगमक किया हुआ अच्छी सी लाइट लगी हुई है बाकी सब तो खंडर है तो जब पूछा त इसके अंदर जितने भी अंग्रेज जेलर होते थे अंग्रेज यहां के प्रशासक होते थे अधिकारी होते थे उन सब की कब्र बनी वी है उन सब की कब्र की साफ सफाई तो रोज होती है वहां पर लाइट जलाई जाती है वहां पर सजावट की जाती है लेकिन ऐसे हमारे क परांतिकारी जिन्होंने अपना पूरा जीवन देश के लिए दे दिया उनका कहीं कोई सम्मान नहीं होता तो रास बिहारी बोस जी और आजाद इंद फोज ने जो लड़ाई लड़ी उससे लाल किले में फिर आजाद इंद फोज के सैनिकों ने शहादत दी और जो बच गई उनको अंग्रेजी सेना ने पकड़ कर लाल किले में लेकर आए लाल किले में मेजर शाहनवाज खान मेजर ढिलो और सहगल कैप्टन सहगल इन सब को जो सेना पती थे अलग-अलग जो उनकी बटालियन बनी हुई थी उनके नायक थे उन सब को वहाँ पर पेश किया गया शद्दारी रखेंगे और भारत को आजादी कैसे मिली क्लीमेट एटरी जो 1945 से 50 तक प्रधानमंत्री रहे इंग्लेंड के वो 1956 में भारत में भूमने के लिए उस समय बंगाल के राजयपाल थे स्री पीवी चकरवरती जी जब वो पीवी चकरवरती जी के साथ बैठे वे थ किया यहाँ पर आपने संसद भान बनाया राष्टरपति भान बनाया जिसके अंदर साड़े 400 कमरे हैं यह भारतियों के लिए तो नहीं बनाया आपने रेल लाइन बिछाए, डाक मंगले बिछाए, अच्छे अच्छी भवन बनाए, तो ये किस के लिए बनाए, आप तो सो दो सो पांसो साल तक रहने वाले थे, तो दूसरे विशुवित के बाद तो आप ताकतवर बन गए थे, युद्ध आपने जीता था, आपने क्यों छोड गांधी जी के कार्ण छोड़ा क्या, तो मिस्टर एकली हट पड़े, उसने कहा कि गांधी जी के कार्ण नहीं छोड़ा, हमें भारत छोड़ना पड़ा, हमें भारत छोड़ना पड़ा, नेता जी सुभाष चंदर वोस के कार्ण, क्योंकि नेता जी सुभाष चंदर वोस न पूरा देश सैनिकों के साथ खड़ा हुआ, कुछ लोगों फांसी के उपर लटकाया गया, कुछ को सजा दी गई, बाकी सैनिकों को आजाद कर दिया गया, भूला भाई देशाई ने वो मुकदमा लड़ा, उसके तरक आज भी सुनने लायक है, मैं कभी समय मिला तो मैं उसका वीडियो बनाऊंगा, अंग्रेज कहते थे कि तुम हत्यारे हूँ, सेना को कहते थे कि इन्होंने अक्रमन किया है, और भूला भाई देशाई उस समय बुखार में तपते थे, उनकी आई उस समय 70-75 साल की थी, उठ नहीं सकते थे, लेकिन वो भी तरक देने के लिए लाल कि पर हम नमन करते हैं, आपने किसी पाठ में रास बिहारी बोस के बारे में नहीं पढ़ा होगा, आज भी जापान में डिश बनाई जाती है, जो हर रेस्टोरेंट में फेमस है, उस डिश का नाम ने रास बिहारी बोस के नाम पर है, उस करी का नाम रास बिहारी बोस के नाम जापान के लोग तो रास विहारी बोस के बारे में जानते हैं लेकिन हिंदुस्तान के लोग जिनके लिए रास विहारी बोस ने अपना पूरा जीवन लगा दिया वो रास विहारी बोस के बारे में नहीं जानते ये विडम बना है हमारे पहली, दूसरी, तीसरी, छटी, साथवी, आठवी, नोवी, दसवी, ग्यारवी, बारवी और ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन तक की किसी भी हिस्ट्री में हमें रास बिहारी बोस के नाम से एक चैप्टर भी नहीं पढ़ाया जाता एक लाइन भी कहीं लिखी नहीं जाती, यह हमारे देश की विडंबना है ऐसे लोग जिन्होंने अपना पूरा जीवन लगाया, जिन्होंने भारत को आजादी के रास्ते आजादी दिलवाई उनके बारे में हम जानते हैं, निरास बियारी बोस जी की 1945 में आजादी देखने से पहले वहीं पर मृत्य हुई जापान में, उनको उनकी पतनी के बगल में दफनाया गया और उनकी पतनी के बगल में दफनाने के बाद उनकी जो अस्थियां हैं, उनको 2013 में 70 साल बाद जापान से भारत लाया गया और अब विडंबना देखिए, चंदन नगर का मेयर उन अस्थियों को लेकर आया, और उन अस्थियों का स्वागत करने के लिए, जब वो भारत आये, ना तो बंगाल की सियम, ना भारत का कोई बड़ा मंत्री, कोई बड़ा व्यक्ति वहाँ पर उनको श्रद्धांजली देन हमारे हाथ में है, हमारा ये दाइत्तो बनता है, कि ऐसे गुमनाम करांतिकारी को, जो चमकते वे सितारे की तरह थे, जो शायद नहीं होते, अपनी जवानी को जलाते नहीं, तो भारत को आजादी नहीं मिलती, उसकी इस कहानी को जन जन तक पहुंचाएं, उनके बारे में बहुत अधिक पुस्तके नहीं लिखी गई है, बहुत अधिक पढ़ाया नहीं जाता, उनकी पुन्यति थी, उनके जनम दिन पर कोई छुटी भी नहीं मनाई जाती, आज भीमार्मी, मीमार्मी, सब छोटे-छोटे, जिनका सामान्य योगदान है, उनके नाम पर छुटिया और जो जापानियों के मन में उनके लिए कितनी स्रद्धा थी, आप अंदाजा लगा लीजिए, कि जापानियों ने 1945 में जब उनकी मृत्यू हो गई, तो जापान का जो सबसे बड़ा पुरुस्कार है, जैसे भारत में भारत रतन है, ऐसे ही जापानियों का जो बड़ा प पेटी है उनके वंशज है हमने उनको कोई सम्मान नहीं दे पाए तो आज हम उनको यहां से धन्यवाद यापित करते हैं कि उनके परिवार ने भारत की आजादी के लिए लड़ाई लड़ी जैहिंद वंदे मातरम भारत माता की जैए